सो हेलो गाइस, आपका स्वागत है technical plus masti में और मैं संजय। और आज हम लोग इंस्टॉलेशन में जाएंगे। इंस्टॉलेशन जो है वो हमारा गामा प्लस का इंस्टॉलेशन है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी इस चैनल पर नए नए वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गामा प्लस का इंस्टॉलेशन, इन्वर्टर का कनेक्शन, सोलर पैनल का कनेक्शन, आपको ये बैटरी कनेक्शन सारा कंप्लीट हम दिखाएंगे किस तरह से किया जाता है।
तो ये हमारा इन्वर्टर है। इन्वर्टर को करते हैं अनबॉक्सिंग। इसको पैकेट से निकालेंगे और इसको करेंगे इंस्टॉल। आपको बैटरी भी दिखाएंगे कि हमारा कौन सा बैटरी लग रहा है। तो ये इन्वर्टर का वारंटी कार्ड आपको दिख रहा है, वो वारंटी कार्ड है। अरे अच्छा से पैकिंग होकर रहता है। ये यूटीएल का गामा प्लस इन्वर्टर है। देखिए gamma plus solar home PCU। और इधर अनिल कपूर का फोटो भी लगा हुआ है। और ये जो है ये आपका ग्रिड में चला जाएगा, मतलब ग्रिड से जो इन्वर्टर को लाइन देता है वो ये वाला केबल है। और दो केबल जो आपको रेड एंड ब्लैक जो दिख रहा है, और यहाँ से आपका आउटपुट निकलेगा, यहाँ से आउटपुट निकल जाएगा। और यहाँ पे जो आपका आएगा ये सोलर का पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों केबल आएगा। तो हम जो यहाँ पे इंस्टॉल कर रहे हैं एक ही सोलर प्लेट है, 330 वाट का यूटीएल का है। और ये हमारा एमरॉन का बैटरी है 200 एच का, 200 एम्पियर का बैटरी है। अब करेंगे हम लोग बैटरी का कनेक्शन। बैटरी का आपको देख लेना पॉजिटिव किधर है, नेगेटिव देख लेना है। उसके बाद ये जो दो केबल है ये पॉजिटिव और नेगेटिव बैटरी में, ये जो हमारा बैटरी का नेगेटिव पॉइंट पे नेगेटिव वाला काला वाला केबल को लगाएंगे। तो इसको करते हैं टाइट। और ये रेड वाले को करें कनेक्शन करना है पॉजिटिव पे, तो इसको करते हैं टाइट। इसको बढ़िया से टाइट कीजिएगा, लूज नहीं रखना है, स्पार्क होता है। स्पार्क होने से आपका या लूज कनेक्शन से करंट लॉस होता है। तो इस तरह से इसको बढ़िया से टाइट कर लीजिए। इसमें जो आपका रेंज जो लगता है वो 12 का लगता है स्टैंडर्ड साइज। सारा बैटरी का जो भी कोई भी कंपनी का बैटरी उठा लीजिए 12 का पाना लगेगा। तो रेड वाले को भी हम लोग पॉजिटिव लाइन में कनेक्ट कर दिए हैं। अब हमारा इन्वर्टर में आ गया अभी भी लाइन। इन्वर्टर का डिस्प्ले में आपको दिखाएंगे।
ये डिस्प्ले अभी इन्वर्टर को ऑन नहीं किए पर इन्वर्टर में अभी लाइन आ गया है। सो आप लोग अगर हम लोग से सोलर इंस्टॉल कराना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मेल आईडी मिल जाएगा और हमारा स्क्रीन पे भी आपका मोबाइल नंबर, मेल आईडी दिख रहा है, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो हमने जो बैटरी लगा दिए, कनेक्शन कर दिया। अब देखिए इन्वर्टर ऑन नहीं किए तो हमारा इन्वर्टर में करंट आ गया। अब इसको हम लोग ऑन किए नहीं हैं। अब इस तरह से देखिए, और अब ये जो है ये बैटरी का वाटर लेवल का गेज है, इससे आपका पता चला कितना बैटरी में पानी है कितना नहीं है। अब आते हैं ऊपर जहाँ सोलर लगेंगे। हमारे एक ही सोलर प्लेट है 330 वाट का। तो ये जो केबल है ये डीसी केबल हम लोग यूज़ करते हैं, जहाँ भी सोलर इंस्टॉल करते हैं वहाँ पे डीसी केबल ही सजेस्ट करते हैं कि डीसी केबल लगाइए। अगर आपको डीसी केबल या एम सी फोर कनेक्टर का ज़रूरत है तो हमसे भी आप ले सक ले सकते हैं। हमारे पास सारा चीज़ उपलब्ध है सोलर से रिलेटेड, जो भी बोलिएगा सब मिल जाएगा। तो इसको अब हम कर ले कर लेते हैं कनेक्शन। इसको कर लेना आप, आपको छील लेना है। थोड़ा सर्दी है, थोड़ा बहुत इधर उधर घूमते हैं तो पानी इधर उधर का हो जाने से तबीयत थोड़ा ख़राब हो गया है। सो इसको हम लोग कनेक्शन करेंगे तो केबल को छील के इसमें अब हम लोग एम सी फोर कनेक्टर लगाएंगे। तो एम सी फोर कनेक्टर जो है आपका, मान लीजिए ये, ये नेगेटिव लाइन का था, तो नेगेटिव लाइन का अगर आपका केबल है तो इसमें आपका पॉजिटिव वाला जो एम सी फोर कनेक्टर है वो लगेगा, और पॉजिटिव में नेगेटिव मतलब आपका उल्टा, क्योंकि पैनल में जो आपका पॉजिटिव एम सी फोर कनेक्टर है वो आपका नेगेटिव में लगेगा और नेगेटिव वाला जो है वो आपका पॉजिटिव में। और केबल आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि केबल जो लीजिएगा वो मतलब अलग-अलग होना चाहिए। जैसे एक पूरा ब्लैक हो गया और आपका जो रेड वाला है जो मेन आपका है वो आपका रेड कलर का एक बॉर्डर होना चाहिए, तब ताकि आपको आसानी से आप पहचान सके कि ये हमारा पॉजिटिव लाइन है। अब इसको कर लेते हैं हम लोग कनेक्शन। अब ये केबल को हम लोग थोड़ा छील लिए। अब यहाँ पे एक लगेगा पिन, एम सी फोर कनेक्टर का पिन। यार ये जो है ये फीमेल कन, सॉरी मेल कनेक्टर का है। मेल मतलब पॉजिटिव लाइन वाला जो कनेक्टर है वो। तो ये हमारा केबल जो है ये फीमेल कने, मतलब माइनस वाला केबल है, पॉजिटिव नेगेटिव वाला केबल है। तो उसमें जो है आपका पॉजिटिव वाला एम सी फोर कनेक्टर लगेगा।
ये देखिए पिन लग गया। अब इसको हम लोग दबाएंगे थोड़ा सा ताकि इसका मुंह दब जाए, और क्रिम्पिंग टूल का सहारा लेंगे ताकि उससे प्रॉपर बढ़िया से दब जाए, लूज कनेक्शन ना हो। लूज कनेक्शन से आपका स्पार्क होता है या डीसी लॉस भी होता है, बिजली लॉस होगा। तो इसको बढ़िया से आपको कनेक्शन कर देना है। ये क्रिम्पिंग टूल से हमने जैसे ये दबा दिए, आप देखिए आपको कितने का मतलब कहाँ पे रख के आपको दबाना है क्रिम्पिंग टूल में, वो आप, आप अपना हिसाब से देख के लगा लीजिए। सो अगर इंस्टॉल कराना चाहते हैं हम लोगों से तो हमारा मोबाइल नंबर से स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या सोलर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो हमसे कर सकते हैं। थोड़ा सर्दी से थोड़ा ज़्यादा ही तबीयत ख़राब है। और इसको अब कर लेते हैं ट्विस्ट। अब ऐसे जैसे ही आप इसको केबल को उस एम सी फोर कनेक्टर अंदर में डालिएगा तो एक टिक से आवाज़ करता है, इसका मतलब जाके वो अंदर में फिक्स हो गया। अब वो खींचने से भी नहीं निकलेगा, पिन अंदर रह जाएगा पर केबल आपका अगर लूज है तो वो बाहर आ जाएगा, मतलब वो प्रॉपर कनेक्शन हो जाता है। अब करते हैं पॉजिटिव लाइन का एम सी फोर कनेक्टर लगाएंगे। तो इसको छील लेते हैं, इसको छील लिए। अब इसमें जो कनेक्टर लगेगा वो लगेगा फीमेल, मतलब नेगेटिव वाला। तो इसका भी एक पिन होता है, पिन को लगा लेते हैं। तो पिन को दबा देते हैं थोड़ा सा कटर से, क्योंकि वो दब जाएगा तो हमारा क्रिम्पिंग टूल से बढ़िया से दबेगा। अब क्रिम्पिंग टूल से इसको दबाएंगे, ये हमारा दब गया, ये हमारा रेडी हो गया। अब इसको पहले डाल देना है हेड को, उसके बाद ये इसको डाल देना है। तो हो गया हमारा ये नेगेटिव पॉजिटिव वाला जो केबल है वो भी हमारा बन गया। अब पैनल का पॉजिटिव का आपका फीमेल जो पॉजिटिव लाइन है इन्वर्टर से जो दो केबल आया है उस पर आपको डाल देना है। तो ये हमारा रात हो गया था कुछ स्ट्रक्चर बना के ला देने में, तो ये अब कनेक्शन करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है पॉजिटिव और नेगेटिव पे। तो आपका तो पहले ही आप जो माइनस और प्लस दोनों केबल बना के रखे हैं वो आपका इजी है, सीधा सीधे आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए ये हमारा कनेक्ट हो गया। और एम सी फोर कनेक्टर से ही कनेक्शन कीजिए ताकि आपका प्रॉपर कनेक्शन हो और सेफ भी रहे, वाटर मतलब पानी से भी बचेगा और आपका कोई बच्चा उच्चा मतलब घर पे कोई बहुत ऐसा आदमी है जो एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहते हैं तो खोल के छू के देखता है तो वो सब चीज़ से बचेगा। अब आते हैं इन्वर्टर का कनेक्शन की ओर। तो ये हमारा इन्वर्टर हो गया। आपको तो पहले दिखा दिए थे कि इन्वर्टर का जो दो केबल है, सोलर का जो दो केबल है वो कहाँ पे लगेगा। तो ये हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव ये जो केबल लगा रहे हैं ये अभी हम पॉजिटिव वाला लगा रहे हैं, ये पॉजिटिव वाला केबल लगा रहे हैं।
उसको बढ़िया से टाइट कर दीजिए, लूज कनेक्शन ना रखें, लूज कनेक्शन से डीसी लॉसेस होता है। अब इसके बाद आते हैं इस पे नेगेटिव वाले को लगा देते हैं। और बैटरी का कनेक्शन का तो आपको हम दिखा दिए हैं, तो वो तो डाउट आपका ख़त्म हो गया है। तो इस तरह से इसको कनेक्ट कर दीजिए। अब आ गया आपका सोलर का लाइन इन्वर्टर में, और ठीक जहां आप सोलर का केबल डाले उसके ऊपर में एक इंडिकेट करने वाला एक लाइट है। अगर दिन में आप देखिएगा कि अगर आपका सोलर काम कर रहा हो तो आपका वहाँ पे एक लाइट जलता है। तो हमारा हो गया कनेक्शन कंप्लीट। और इनका जो है इन्वर्टर का कनेक्शन अभी तक हुआ नहीं है, मतलब घर में जो वायरिंग है वो हुआ नहीं है, तो वो कर लेंगे बाद में। इनका इलेक्ट्रिशियन, हमने अपना सोलर का काम कर दिया तो हो गया ऐसा कंप्लीट काम। और यहाँ पे आपको बगल में सेटिंग्स वगैरह के बारे में भी जानकारी मिल जाएगा और वहाँ से आपका हेल्प हेल्प हो जाएगा बार कोड स्कैन करने। और ये रेड वाले को जैसे दबाइएगा वैसे ही ऑन हो गया इन्वर्टर। और नीचे रेड के नीचे जो है वो बूस्ट चार्जिंग, मतलब आपका बैटरी जो है दोगुना स्पीड से चार्ज करेगा, जैसे आपका फास्ट चार्जर मोबाइल में है उसी तरह से।
सो उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला है। इसका complete Details हमने बता दिया, कनेक्शन वगैरह सब कुछ। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी। वीडियो कैसा लगा आप इसको कमेंट करके जरूर बताएं।